साल जो मैंने प्लांट लगाया था उसी का ये जो फूल है इसे मैंने ड्राई कर लिया था और मैं आज इसे लगाऊँगी और किस तरीके से मैं लगाती हूँ वो आपके साथ शेयर करूँगी। तो आप चाहें तो इसे छोटे गमले में भी लगा सकते हैं या फिर डायरेक्ट जो है बड़े गमले में भी लगा सकते हैं। मेरा ये जो गमला ये छः इंच का है और मैं आज इसी में लगाऊँगी। दोस्तों, जब भी हम बीज लगाते हैं तो हमें बिल्कुल सॉफ्ट मिट्टी तैयार करना चाहिए ताकि जो है हमारा बीज जो है जल्दी ग्रो कर सके। तो यहाँ पर मैंने लिया है फोर्टी परसेंट मिट्टी, फोर्टी परसेंट सैंड जिसे हम बालू भी कहते हैं, और बीस परसेंट जो है मैंने यहाँ पे वर्मी कंपोस्ट यूज़ किया है। आप चाहें तो इसमें गोबर की खाद भी यूज़ कर सकते हैं या फिर पत्तियों की जो खाद होती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये मिट्टी इस तरीके से तैयार कर ली है और इसकी मिट्टी में मैंने कल रात में ही पानी दे दिया था ताकि इसकी मिट्टी जो है इस तरीके से हल्की हल्की सी मॉइस्ट अभी तक रहेगी। ज़्यादा गीला हमें इसके लिए मिट्टी नहीं चाहिए वरना हमारा जो बीज है वो सड़ जाएगा। तो अब मैं इसमें सारे बीज को लगा देती हूँ। पहले किस तरीके से लगाना है वो आपको मैं दिखाती हूँ। यहाँ पर ये सारे जो है ये सब इसके बीज है। बस हमें क्या करना है कि हर जगह पर इसको डाल देना है। और इसी तरीके से मैं जो है सारे अपने जितने भी फ्लावर्स हैं मेरे पास उनको सारे को डाल दूँगी। और ज़रूरी नहीं है कि सारे जो हमारे जो हम सीड लगा रहे हैं वो एक टाइम पे ही ग्रोथ। यहाँ पर दोस्तों मैंने इसे इस तरीके से डाल दिया है और इसको लगाना, गेंदे के बीज को लगाना बहुत ज़्यादा आसान होता है। और अब हम इसके ऊपर जो है हल्की हल्की सी मिट्टी से जो है इसको ढक देंगे। ज़्यादा नहीं, ज़्यादा मिट्टी से नहीं ढकेंगे, बस हल्की हल्की मिट्टी से ढकेंगे। बस इसके जो दिख रहे हैं ये जो बी आ, मतलब ये जो फूल के पेटल्स है वो बस दिखना नहीं चाहिए। इस तरीके से हम इसको ढक देंगे। दोस्तों यहाँ पर मैंने इसके बीज को जो है ढक दिया है और आप देख सकते हैं इस तरीके से ये तैयार हो गया है। और अब मैं इसमें जो है स्प्रे बॉटल से इसमें पानी दूंगी। हल्का हल्का हमें पानी देना है ताकि इसकी मिट्टी जो है हमेशा मॉइस्ट रहे। बस हमें यही ध्यान देना है बीज लगा करके कि इसकी मिट्टी जो है हमेशा मॉइस्ट रहनी चाहिए। और इसको अब हम थोड़ी छाया वाली जगह पे रख देंगे जब तक इसमें नई ग्रोथ जो है शुरू नहीं होती है। दोस्तों आज करीबन 12 दिन हो चुके हैं मुझे ये बीज लगाए हुए और आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से ये सारे जो सीड्स है वो ग्रो हुए हैं छोटे-छोटे प्लांट्स में। और बहुत सारे जो बीज है वो मेरे ख़राब भी हो गए हैं, सड़ गए हैं क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बारिश हुई, उसके वजह से जो है मेरे बीज बहुत सारे ख़राब हो गए हैं। तो मेरा ये प्लांट अभी अच्छे से ग्रो कर रहा है और इसमें सेकेंड लीफ भी निकलने लगी है।
लेकिन अभी मैं इसे ट्रांसप्लांट नहीं करूँगी, अभी मैं इसी गमले में इसे छोड़ दूँगी। और अब हम इस इस प्लांट को, इस जो हमने सीड्स लगाए हैं, इसको कम से कम दो से तीन घंटे की धूप देंगे। ज़्यादा धूप नहीं देंगे वरना हमारा प्लांट जो है सूखने लगेगा। तो हम दो से तीन घंटे की धूप देंगे इसे। और महीने में दो बार, मतलब हर पंद्रह दिन में एक बार हम इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ करेंगे, ताकि जो है रूट्स को बहुत सारा फूड मिलेगा तो जल्दी जल्दी जो है प्लांट ग्रो करेगा। तो उसके लिए हम कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। ऑर्गेनिक अगर चाहें तो मस्टर्ड केक का या फिर गोबर की फर्टिलाइज़र जो होती है लिक्विड वो दे सकते हैं, या फिर वर्मी कंपोस्ट का भी लिक्विड फर्टिलाइज़र हम इसमें दे सकते हैं महीने में दो बार। और हम इसे जब ये कम से कम एक उंगली के साइज़ का इतना लंबा लंबा ये हो जाए, जब इसमें चार से पाँच जो है पत्ते निकल आएंगे, उस टाइम में हम इसे दूसरे गमले में जो है शिफ्ट कर देंगे। हम एक एक गमले में दो से तीन लगा सकते हैं पौधों को, तो काफ़ी अच्छे से चलेगा और पूरे विंटर्स में हमें बहुत अच्छे से इसमें फ्लावर्स मिलते रहेंगे। तो दोस्तों, आने वाले वीडियोस में मैं इसका आपके साथ ट्रांसप्लांटेशन भी शेयर करूंगी, जब मैं इसे दूसरे गमले में शिफ्ट करूंगी। और अभी के लिए तो मैं इसे इसी गमले में रखूँगी जब तक ये थोड़ा बड़ा नहीं हो जाता है। तो इसी तरीके से आप भी दोस्तों अपने घर में सीड्स लगा सकते हैं और बहुत ही आसान तरीके से गेंदे के जो बीज हैं वो चल जाते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।